कि भाई अगर आपको haryana का haryana का HSSC का मैथ अगर आपने पढ़ना है तो आप सबको पता है कि मेरा कोर्स आया हुआ है haryana HSSC के लिए जितना भी मैथ आप कंप्लीट एग्जाम में देखते हो पूरा पूरा कोर्स मेरा आया हुआ है Pariksha App के ऊपर। Pariksha App का जो लिंक है वो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं डाल दूंगा, वहाँ से जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर आपको ज़रूरत है मैथ पढ़ने की, आपको लगता है कि मैथ मेरा वीक है, मेरे को पढ़ना चाहिए, क्योंकि आपको पता है प्रीवियस ईयर में एनसीईआरटी आई थी, तो हमने क्या किया उसके अंदर भाई complete arithmetic, complete advance math और साथ में एडवांस मैथ के अंदर हमने एनसीईआरटी भी इंक्लूड किया है, ताकि आपके पेपर में दोबारा से अगर एनसीईआरटी आती है तो आप उसको कवर कर पाएँ। और अर्थमेटिक तो हमने ऑलरेडी कोर्स के अंदर कवर कर दिया है, एनसीईआरटी के टॉपिक भी आधे कवर हो चुके हैं, तो आप जाके कोर्स चेक कर सकते हैं। हाँ, MUKESH fifty, MUKESH forty, MUKESH forty code का प्रयोग करें अगर आपको 40% का डिस्काउंट चाहिए तो। जैसे ही आप MUKESH40 code का प्रयोग करेंगे आपको 40% डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाके चेक कर लो और अगर आपको ठीक लगे तो परचेज कर लेना। भाई सबको नमस्कार, राम राम, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूँ सारे बच्चे बढ़िया होंगे और बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से तैयारी कर रहे होंगे। और उसके साथ एक और इम्पोर्टेंट बात कि आप अपने घर पर सेफ होंगे, क्योंकि कोरोना वायरस आज के दिन भाई बहुत ज़्यादा फैल रहा है। तो उम्मीद करता हूँ सारे बच्चे सेफ होंगे और अपने घर पर ही होंगे। और ये मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि अपने घर पर रहकर ही पढ़ाई करो, कहीं पर भी बाहर जाकर पढ़ने की मत सोचो। अकेडमियाँ तो वैसे भी बंद हैं और अगर कोई खोल भी रहा है तो आप अपनी तरफ से सेफ्टी रखो, आप मत जाओ, क्योंकि हो सकता है आपको कुछ ना हो, आपके ज़रिए आपके घर वालों को दिक्कत हो सकती है। तो सिर्फ अपनी सेफ्टी नहीं, आप ये मान के चलो कि अगर आप घर पे हो तो आप सबकी सेफ्टी कर रहे हो। तो पहली बात तो ये कि भाई घर पे रहो, सेफ रहो, किसी लाइब्रेरी में मत जाओ, कहीं पर भी मत जाओ, ऐसी किसी जगह पर मत जाओ जहाँ पर भीड़ हो या फिर 2 3 4 5 आदमी इकट्ठे बैठे हो। अपने घर पर रहो, पढ़ाई करो, यूट्यूब का सहारा लो, जो भी बुक्स आपके पास अवेलेबल है उनसे पढ़ो। तो ये तो बात थी भाई कोरोना की, जो हमने अपनी सेफ्टी रखनी है, क्योंकि मैं भी इन्फेक्टेड हो गया था, अब मैं ठीक हूँ पहले से और मैं वीडियो बना रहा हूँ आप सबके लिए। बात करते हैं भाई haryana gk की। <clears throat> आप सबको पता है जैसे ही माहौल थोड़ा सा ठीक होगा एग्जाम होंगे, ज़रूर होंगे, लेकिन बहुत सारे बच्चे इस टाइम पर डीमोटिवेट हो जाते हैं कि सर अब क्या करें, पढ़ें या ना पढ़ें, इतने साल हो गए पढ़ाई करते करते, एग्ज़ाम नहीं होते, ऊपर से ये कोरोना काल ऐसा चल रहा है कि भाई एग्ज़ाम और पोस्टपोन होने के चांसेस हैं। तो देखो भाई जैसे ही माहौल अभी जो है कोरोना की दूसरी लहर पीक पर है और अब जैसे ही वो डाउन जाएगी उसके बाद एग्ज़ाम जरूर होंगे, ये पक्की बात है, एग्ज़ाम होंगे होंगे। तो आपको अब इस टाइम पर पढ़ाई को और ज़्यादा जोर देना चाहिए, क्योंकि अब आपका वो टाइम है जब आप उन बच्चों से आगे निकलोगे जो बच्चे आपसे आगे हैं पढ़ाई में, क्योंकि अब हर एक बच्चा घर पर बैठा है, खाली बैठा है, कुछ नहीं कर रहा, और यही वो टाइम है जब आप उनसे, उनसे आगे निकल सकते हो पढ़ाई के मैटर में। नई नई चीज़ें पढ़ के, नई नई चीज़ें सीख के आप आगे बढ़ सकते हो। और देखो ये चीज़ सौ प्रतिशत, सौ प्रतिशत सत्य है कि यूट्यूब के ऊपर हर एक चीज़ फ्री में अवेलेबल है। इन्फॉर्मेशन अगर आपको चाहिए, एजुकेशन आपको चाहिए, तो आपको कहीं पर भी पैसे देने की जरूरत नहीं है, फ्री में हर एक चीज़ अवेलेबल है, ठीक है। अच्छा, तो सबसे पहली बात तो ये भाई हम बात करेंगे इंपॉर्टेंस ऑफ haryana gk की, कि भाई haryana gk की इंपॉर्टेंस क्या है हमारे एग्जाम्स के अंदर। haryana gk एक ऐसा सब्जेक्ट है साहब, अगर मैं एक एग्जांपल से आपको बताऊं, ऐसे सोचो कि haryana gk की इंपॉर्टेंस अगर मैं आपको दिखाना चाहूँ तो मान लो एक ट्रैक्टर ट्रेली जो है, अगर अपनी गाँव में सबने देखी कि ट्रैक्टर ट्रैक्टर और ट्रेली, अगर ट्रैक्टर ट्रेली में अगर ट्रैक्टर ना हटा देवा तो ट्रेली चल नहीं सकती। वही चीज़ है, अगर haryana gk को आप हटा दोगे अपने सिलेबस में से तो आप एग्जाम में पास नहीं हो सकते, क्योंकि haryana gk है ही इतनी इंपॉर्टेंट। <clears throat> इसकी इंपॉर्टेंस की एक और वजह है कि ये ईजी है और सब्जेक्टों के मुकाबले। अगर हम नेशनल जीके की बात करें तो आपको इससे बहुत ज़्यादा सिलेबस कवर करना पड़ता है, मैथ की बात करें तो बहुत ज़्यादा सिलेबस कवर करना पड़ता है, इंग्लिश की बात करें तो इंग्लिश तो आती ही नहीं बच्चों को। लेकिन haryana gk एक ऐसा सब्जेक्ट है जो बहुत ही ईजी है, लिमिटेड सा है और ज़्यादा मार्क्स का आपके एग्जाम में पूछा जाता है, तो इसलिए इसकी इंपॉर्टेंस इस हिसाब से बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। haryana gk में कितने क्वेश्चन आते हैं, आपके दिमाग में क्वेश्चन होगा सर haryana gk के कितने क्वेश्चन अपने पेपर में आएंगे। तो याद रखना haryana gk के वो सारे क्वेश्चन जो आप एक लिमिटेड से सिलेबस में पढ़ोगे, आपके पेपर में 20 प्लस क्वेश्चन आपको दिखेंगे, और ये थोड़े नहीं है साहब। अगर आपके एग्जाम में 100 क्वेश्चन आते हैं, 90 क्वेश्चन आते हैं, जिस तरीके से भी एग्जाम पैटर्न बनता है, क्योंकि haryana का पैटर्न बदलता रहता है, अगर 100 क्वेश्चन भी आते हैं तो 100 में से अगर 20 22 20 प्लस आएंगे, 20 22 क्वेश्चन अगर आपको haryana gk के मिलते हैं, और ये इतना ईजी है, इतना बढ़िया श्योर सब्जेक्ट है कि अगर आप इसको अच्छे से पढ़ते हो तो आप इसको कंप्लीट पूरा का पूरा सारे के सारे नंबर ले सकते हो और एग्जाम में आपको पास होने में बहुत ज़्यादा मदद करता है। अगर 22 क्वेश्चन आए तो 22 के 22 ठीक किए जा सकते हैं, पॉसिबल है haryana gk के अंदर। नेशनल जीके के अंदर बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है। आप कितना भी पढ़ लो आपका एग्जाम में क्वेश्चन गलत होगा ही होगा, आपको ऐसे क्वेश्चन दिखेंगे ही दिखेंगे जो आपने कभी नहीं पढ़े। हाँ, haryana gk में आप कर सकते हो, प्रीवियस ईयर उठा के पढ़ लो और सारी चीज़ें पढ़ लो, तो आप पाओगे कि हाँ haryana gk में आप हंड्रेड परसेंट स्कोर कर सकते हैं। तो यह बात थी भाई वेटेज की कि भाई haryana gk के कितने क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं। अच्छा, ये वीडियो मैं छोटी रखूंगा, ज़्यादा लंबी नहीं रखूंगा, ताकि आप थोड़े टाइम में, थोड़ी सी छोटी वीडियो में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन ले पाओ, ठीक है। अब बात करते हैं सोर्स ऑफ haryana gk की, मतलब कि haryana gk कहाँ से पढ़े। सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे ज़रूरी बात यह है, इस पूरी वीडियो में सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि haryana gk पढ़े कहाँ से। तो जो फिलहाल माहौल चल रहा है उसके हिसाब से सबसे पहले तो मैं रिकमेंड करूंगा आपको कि आप कोई भी बुक बाहर से मत खरीदना, किसी भी स्टॉल से, किसी भी दुकान से या ऑनलाइन मंगा के कुछ भी मत खरीदना। आपके पास जो घर पे अवेलेबल है haryana gk की बुक, चाहे वो छोटी है या मोटी है, कोई भी बुक है, सिर्फ उस बुक को ही आप ध्यान में रखते हुए पढ़ाई करें और अलग से कोई बुक लेने की जरूरत नहीं है। हाँ, ये बात मैं कह सकता हूँ कि सिर्फ बुक से काम नहीं चलेगा, सिर्फ बुक से काम नहीं चलेगा, आपको यूट्यूब का सहारा लेना पड़ेगा। वैसे तो देखो कोई आपके ऊपर पाबंदी नहीं है, आप कोई भी चैनल कहीं से भी जहाँ पर आपको मटेरियल दिखता है आप वहाँ से ले सकते हैं, लेकिन मैं फिर भी आपसे आपको ये बात एक समझाना चाहता हूँ कि लुभावने मटेरियल पर मत जाएं कि दस बीस क्वेश्चन किसी ने करा दिए, हंसी मजाक में करा दिए, आपने खुशी खुशी पढ़ लिया, आपके समझ में भी आ गए, तो ऐसे मटेरियल पर जाने की जरूरत नहीं है। एक्चुअल मटेरियल को देखो, haryana gk कंप्लीट किसने कराई है। और यह बात कहते हुए मेरे को प्राउड फील होता है कि रवि सर ने अपने चैनल के ऊपर, Maths with MUKESH YouTube channel के ऊपर पूरी की पूरी कंप्लीट haryana gk करवा दी है साहब। district wise haryana gk बाईस के बाईस जिले आपके कंप्लीट हो चुके हैं अपने चैनल के ऊपर। उस पूरी की पूरी प्लेलिस्ट का, district wise जो प्लेलिस्ट है उसका लिंक और साथ में haryana gk का जो कोर्स चल रहा है उसका लिंक, दोनों का मैं डिस्क्रिप्शन में छोड़ दूंगा, वहां जाके आप चेक कर सकते हो। इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन है, वहां पे मैं लिंक छोड़ दूंगा, क्लिक करके एक बार चेक जरूर करना। बाईस के बाईस जिले और हर जिला लगभग एक घंटे का है साहब, और कुछ जिले तो ऐसे हैं जो दो तीन पार्ट में बनाए हुए हैं। कहने का मतलब ये है कि हर अगर आप haryana gk उस प्लेलिस्ट से करते हैं, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई पैसा नहीं देना आपको उसका, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट प्लेलिस्ट है। हाँ, जो पेड कोर्स आप haryana gk का लोगे ये गारंटी है, उसके अंदर भी वो मटेरियल नहीं मिलेगा जो आपको इसके अंदर दिया हुआ है, यह गारंटी है। पेड कोर्स से भी ज़्यादा और बढ़िया सटीक मटेरियल आपको मिलेगा, एक बार जाकर चेक करो, आपको किसी बुक को देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन फिर भी मैं कहता हूं कि अगर आपको लगता है कि हाँ हमारे को कोई चीज़ ऐसी चाहिए जो लिखी हुई हो, तो आपके पास जो भी बुक अवेलेबल है उससे पढ़ो। अगर नहीं है तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, पूरी की पूरी वीडियोज़, सारी की सारी वीडियोज़ आप देखो, आप खुद समझ जाओगे कि haryana gk कितना आसान है। और district wise कंप्लीट करने के बाद एक और दूसरी प्लेलिस्ट है, haryana gk का कोर्स है पूरा, उसके अंदर टॉपिक वाइज अलग अलग चीज़ें कवर करी गई है, वो भी आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगी, तो वो भी आप साथ साथ में कवर करते रहना। रवि सर रेगुलर वीडियोज डाल रहे हैं, आप देख रहे होगे, तो वो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, वो आप देख लेना। अच्छा, कोई भी पेड कोर्स haryana gk के लिए, देखो वो तो आपकी मर्जी है, आप लेना चाहते हो तो ले लो। पेड कोर्स या मेरी गारंटी रहेगी, पेड कोर्स के अंदर भी वो मटेरियल नहीं मिलेगा आपको जो इन वीडियोस के अंदर रवि सर ने डाला हुआ है। बहुत ही ज़्यादा मटेरियल है, वो अगर आप कवर कर लेते हो तो मोर देन इनफ है मेरे हिसाब से। अच्छा, ये तो बात हुई भाई सोर्स ऑफ haryana gk की, haryana gk कहाँ से पढ़े। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात, वैसे तो सोर्स ऑफ जीके सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट बात थी, लेकिन एक और इंपॉर्टेंट बात है, वो क्या है, टाइम फॉर स्टडी, कि पढ़ने के लिए टाइम क्या हो, पढ़ने के लिए कौन सा टाइम आपको देना चाहिए। सुबह का टाइम देना चाहिए, दोपहर का टाइम देना चाहिए और शाम का टाइम देना चाहिए, कौन सा टाइम देना चाहिए। स्पेशल haryana gk के लिए मैं बात कर रहा हूँ, मैं किसी और सब्जेक्ट की बात नहीं कर रहा, haryana gk की बात कर रहा हूँ। और आप इसको इस तरीके से देख सकते हो कि दो तरह के सब्जेक्ट होते हैं, एक तो थ्योरेटिकल, एक प्रैक्टिकल। प्रैक्टिकल सब्जेक्ट की बात नहीं कर रहे हम, थ्योरेटिकल सब्जेक्ट की बात कर रहे हैं, जहां पर आपको चीज़ें सिर्फ समझनी होती हैं और आप उसके अच्छे से नोट्स बना रहे होते हैं। तो याद रखना, आप चूज करना सबसे पहला समय जब आप पढ़ाई करना स्टार्ट करते हो। आप जब भी पढ़ाई करना स्टार्ट करते हो सबसे पहले आप थ्योरेटिकल चीज़ों को पढ़ा पढ़ा करो। ऐसा नहीं है कि भाई <clears throat> आप सुबह बखत उठे, बखत उठ के बैठ के आप पढ़ने लगे, नहीं, आप आराम से उठो, फ्रेश हो, नहाओ धो। अगर नहीं नहा ना, नहा धो सकते सुबह जल्दी तो आप हाथ मुंह धोगे, आराम से बैठ के पढ़ना स्टार्ट करो। सबसे पहले haryana gk, haryana gk नहीं तो करंट अफेयर अगर आप पढ़ रहे हो तो करंट अफेयर पढ़ लो, करंट अफेयर नहीं पढ़ रहे तो haryana, मतलब कोई भी चीज़ आप पढ़ो, लेकिन आप थ्योरेटिकल सब्जेक्ट पढ़ो, उसमें haryana gk भी हो सकता है। मेरे कहने का मतलब ये है, तात्पर्य ये है, मेन बात ये है कि haryana gk अगर आपने कवर करनी है तो आप सुबह सुबह के टाइम या फिर जिस टाइम आप पढ़ना शुरू करोगे तो सबसे पहले, जैसे कि मान लो आप कोई दो सब्जेक्ट पैरेलल चला रहे हो, मान लो आप एक haryana gk चला रहे हो, साथ में आप कोई भी रीजनिंग या मैथ या कोई भी प्रैक्टिकल सब्जेक्ट आप चला रहे हो, तो आप ध्यान रखो कि पहले आप थ्योरेटिकल सब्जेक्ट करो और रात को या फिर जब आप अपनी पढ़ाई खत्म करो उस टाइम पर आप प्रैक्टिकल सब्जेक्ट करो, ठीक है। तो ये मेन मेन बातें जो आपको ध्यान रखनी है। कितनी देर पढ़ना है, मैं सिर्फ इतना कहूंगा आपको कि डेली की दो वीडियो कवर करो। haryana gk की जो प्लेलिस्ट में मैंने दी है, डेली की दो वीडियो कवर करो। आप तीस दिन के अंदर, तीस दिन से भी पहले, तीस दिन से भी पहले haryana gk कंप्लीट कर लोगे, ये मेरी गारंटी है। इस वीडियो का टाइटल आपने देखा होगा कि haryana gk कैसे कवर करें तीस दिन में। तीस दिन के अंदर अंदर haryana gk आपकी कंप्लीट कवर हो जाएगी। जो बिल्कुल जीरो लेवल पे है वो बच्चा भी तीस दिन से पहले haryana gk कंप्लीट पढ़ पाएगा और एग्जाम में अपना उसका असर देखेगा जो उसने पढ़ा है, ठीक है। तो आज की वीडियो में इतना ही, और हम ये पूरी की पूरी सीरीज चला रहे हैं। जैसे ये मैंने वीडियो डाली है, इसी प्रकार आपको और हर एक सब्जेक्ट के ऊपर वीडियोज मिलेगी। और अलग से अगर आपको किसी स्पेसिफिक स्पेसिफिक टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन वीडियो के नीचे जाके कमेंट सेक्शन में कमेंट करो। कोई चीज़ अच्छी लगी तो वो अपना अच्छा पार्ट बताओ कमेंट के अंदर, और कोई चीज़ गलत लगी तो वो बताओ ताकि हम उसमें सुधार कर सकें। तो अगर कोई नया बच्चा इस वीडियो को देख रहा है तो सबसे पहले एक लाइक बटन है उसको दबाओ और चैनल को सब्सक्राइब कर दो HSSC Maths with MUKESH को, और उसके साथ साथ में इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करो ताकि सभी बच्चों के पास ये इन्फॉर्मेशन पहुंच पाए। तो नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।